सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को। सब्सक्राइब करने के लिए लाल सब्सक्राइब बटन को दबाइए और उसे दबाने के बाद बेल आइकन के बटन को दबाइए ताकि आने वाले नए वीडियोज के अपडेट्स आपको रेगुलरली मिलती रहे।
दोस्तों, शनिदेव के कुप्रभाव से व्यक्ति को कई प्रकार की परेशानियों का सामना करना पड़ता है, लेकिन जिस व्यक्ति पर शनिदेव की कृपा बनती है, उन्हें हर क्षेत्र में सफलता मिलती है। व्यक्ति की कुंडली में साढ़े साती और ढैया होने पर यह उसकी सफलता में बाधक बनती है। इनसे मुक्ति पाने के लिए कुछ सरल उपाय शनिवार को करने से शनिदेव प्रसन्न होते हैं और बाधाओं को दूर करते हैं, जिससे व्यक्ति को हर कार्य में सफलता मिलती है। तो चलिए जानते हैं शनिवार को कौन-कौन से उपाय करने चाहिए। पहला उपाय, प्रत्येक शनिवार को काले तिल, आटा, शक्कर लेकर इन तीनों चीजों को मिला ले। उसके बाद ये मिश्रण चींटियों को खाने के लिए डाल दे। दूसरा उपाय, शनि से संबंधित बाधाओं से मुक्ति पाने के लिए काले घोड़े की नाल या फिर नाव की कील से अंगूठी बनाकर अपनी मध्यमा उंगली में शनिवार के दिन सूर्यास्त के बाद पहन ले। तीसरा उपाय, शनि दोष से मुक्ति हेतु शनिदेव के इन 10 नामों का जाप करें। इसके साथ ही व्यक्ति को कार्यों में सफलता मिलनी शुरू हो जाएगी। शनिदेव के नामों का कम से कम 108 बार जाप करें। नाम इस प्रकार है: कोणस्थ, पिंगल, बभ्रु, कृष्ण, रौद्रांतक, यम, सौरी, शनिश्चर, मंद, पिपलाश्रय। चौथा उपाय, दान करने से पुण्य की प्राप्ति होती है, इसलिए सामर्थ्य के अनुसार काले तिल, काला कपड़ा, कंबल, लोहे के बर्तन, उड़द की दाल का दान करें। इससे शनिदेव प्रसन्न होकर शुभ फल प्रदान करते हैं। पांचवा उपाय, बंदरों को गुड़ और चना खिलाने से हनुमान जी प्रसन्न होते हैं। प्रत्येक शनिवार हनुमान चालीसा का पाठ करें। हनुमान जी का पूजन करने से व्यक्ति को शनि दोषों का सामना नहीं करना पड़ता। छठा उपाय, शनिदेव की पूजा करके उन्हें नीले पुष्प अर्पित करें। इसके साथ ही शनि मंत्र ओम सन शनिश्चराय नमः इस मंत्र की रुद्राक्ष के माला से कम से कम 108 बार जाप करें। ऐसा हर शनिवार करने से साढ़े साती और ढैया से मुक्ति मिलती है। सातवां उपाय, सुबह शीघ्र उठकर स्नान आदि कार्यों से निवृत्त होकर एक कटोरी में तेल लेकर उसमें अपना चेहरा देखे। उसके बाद उस तेल को किसी जरूरतमंद व्यक्ति को दान कर दे। इससे शनिदेव प्रसन्न होते हैं और भाग्य संबंधित बाधाएं भी दूर होती है।
आठवां उपाय, सुबह स्नान करने के बाद पीपल को जल अर्पित करें। इसके साथ ही पीपल की सात परिक्रमा करें। सूर्यास्त के बाद सुनसान स्थान पर लगे पीपल के पास दीपक जला दे। यदि ऐसा न कर सके तो किसी मंदिर में लगे पीपल के पास भी आप दीपक जला सकते हैं। नौवां उपाय, तांबे के लोटे में जल भरकर उसमें काले तिल डाल दे। उसके बाद ये जल शिवलिंग पर अर्पित करे। ऐसा करने से व्यक्ति को सभी रोगों से मुक्ति मिलती है और भोलेनाथ की कृपा से आर्थिक तंगी भी दूर होती है।